Hello friends, welcome to our channel. Friends, हम लोग अपने विश्व मानचित्र को आगे बढ़ाते हुए आज का जो प्रमुख टॉपिक है वो है हमारा विश्व की प्रमुख जल संधियाँ। दोस्तों, विश्व की प्रमुख जल संधियाँ देखने से पहले हम लोगों को सागरों, सागर के बारे में जानकारी होना अति आवश्यक है। तो विश्व में जितने भी महत्वपूर्ण सागर हैं उन सभी सागरों को आप देख लीजिए मैप के द्वारा, क्योंकि सागरों के बिना जल संधियाँ नहीं कर सकते। तो इसलिए सबसे पहले आप एक मैप रखिए और जितने भी सागर हैं उन सागरों को देखिए और उन सागर के ऊपर मैंने वीडियोस भी एक दो बना, बनाई हैं। आप प्लेलिस्ट में जाइए और पहले उस जो वीडियो है उसको आप देख लीजिए ताकि आप अच्छे से विश्व की प्रमुख जल संधियाँ कर पाएँ। तो चलिए दोस्तों, बिना देर के हुए हम स्टार्ट करते हैं विश्व के प्रमुख जल संधियाँ। ये देखिए दोस्तों, विश्व का मैप है आपके सामने। आप जैसे कि जानते ही होंगे ये हमारा कौन सा पार्ट है। ये देखिए दोस्तों, ये आप जानते ही होंगे ये क्या है, नॉर्थ अमेरिका है, ये एशिया है दोस्तों, यूरोप है, ये क्या है, अफ्रीका है और इधर ऑस्ट्रेलिया, और ये आपका जो नीचे वाला पार्ट है ये क्या है, दक्षिणी अमेरिका। तो चलिए दोस्तों देख लीजिए इस तरह से नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, ये देखिए फिर से देख लीजिए, North America, South America, Africa, और ये हमारा कौन सा है, यूरोप, और ये एशिया, ठीक है, दक्षिण एशिया। चलिए, और ये आप जानते ही हैं विषुवत रेखा बीचों बीच गुजर रही है, तो ये सब बारे में हमें जानकारी होना अति आवश्यक है, जिससे कि हमें जल संधियाँ पढ़ते हुए और सागर पढ़ते हुए दिक्कत ना हो। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। आज की पहली जल संधि डेविस जल संधि। ये देखिए दोस्तों, ये आपको दिख रही होगी डेविस जल संधि। ये देखिए डेविस जल संधि, ये डेविस जल संधि। तो डेविस जो जल संधि है ये कनाडा और ग्रीनलैंड को अलग करने वाली जल संधि है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये हमारा ग्रीनलैंड है, ये हमारा कनाडा है, तो इसको अलग करने वाली कौन सी जल संधि है, डेविस जल संधि है। ये क्या करती है, बैफिन की खाड़ी और लैब्राडोर सागर को आपस में जोड़ती है। लैब्राडोर सागर को बैफिन की खाड़ी को आपस में क्या करती है, जोड़ती है। बस इस जल संधि के बारे में इतना ही याद रखना है। ग्रीनलैंड और कनाडा को अलग करने वाली जल संधि है, जबकि बैफिन की खाड़ी और लैब्राडोर सागर को जोड़ती है। इसी से जो ठंडी जलधारा है लैब्राडोर वो गुजरती है, जो अपने साथ बड़े बड़े आइसबर्ग लेकर आती है। तो चलिए दोस्तों अब हम अपना नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है हमारी बेरिंग जल संधि। जैसे कि आप ये देख रहे हैं बेरिंग जल संधि, यहाँ पे बेरिंग जल संधि है दोस्तों। तो याद रखिए जो बेरिंग जल संधि है वो आर्कटिक महासागर, ऊपर क्या है आर्कटिक महासागर, और ये आप देख रहे हैं प्रशांत महासागर, इसको क्या है जोड़ती है, जबकि एशिया और उत्तरी अमेरिका को क्या करती है, अलग करती है। ये वाला जो एशिया वाला पार्क है, जब हम इसको इसको फोल्ड करेंगे तो क्या होगा, जुड़ जाएगा। किधर आके जुड़ेगा, अमेरिका आके जुड़ेगा। तो इसलिए इसको अलग करने वाली जल संधि कौन सी है, इसको अलग करने वाली बेरिंग जल संधि है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट जल संधि की ओर बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट जल संधि है यहाँ पे आपको दिख रही होगी जिब्राल्टर जल संधि, महत्वपूर्ण जल संधि है जिब्राल्टर जल संधि। यहाँ पे ये देखिए जिब्राल्टर जल संधि आपको दिख रही होगी। जिब्राल्टर जो जल संधि है ये भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ने वाली है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये भूमध्य सागर है, जबकि ये अटलांटिक महासागर है। इसको जोड़ने वाली क्या है, ये जल संधि है। और जबकि अफ्रीका और यूरोप को क्या कर रही है, अलग कर रही है। यहाँ आप देख रहे हैं ये यूरोप का पार्ट है और ये अफ्रीका का पार्ट है, इसको क्या कर रही है, अलग कर रही है। इसके अपने अत्याधिक सामरिक महत्व के कारण इसे भूमध्य सागर की कुंजी भी कहते हैं। दोस्तों याद रखिएगा भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ स्ट्राम्बोली को कहते हैं, ठीक है, ज्वालामुखी स्ट्राम्बोली को कहते हैं। जबकि भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहते हैं, जिब्राल्टर जल संधि को कहते हैं। तो याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, भूमध्य सागर की कुंजी और भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग। आपको बास्पोरस जल संधि दिख रही होगी, ये देखिए यहाँ पे बास्पोरस जल संधि, बास्पोरस जल संधि अति महत्वपूर्ण जल संधि है। तो याद रखिएगा काला सागर और मरमरा सागर को जोड़ने वाली है। यहाँ पे आप जैसे कि देख रहे हैं काला सागर और मरमरा सागर को क्या करती है, ये जोड़ती है आपस में। ठीक है दोस्तों, तो याद रखिएगा ये एशिया और यूरोप को अलग करने वाली जल संधि है, ये सामरिक महत्व की जल संधि है। जो काला सागर को जाने वाले जहाज़ हैं इसी से होकर गुजरात गुजरते हैं। और इसे याद रखिएगा ये जो जल संधि है इस इस्तांबुल नगर अवस्थित है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों मैप को साथ में रखिए क्योंकि मैप के बिना आप नहीं समझ पाएंगे। आप लोकेशन आपको देखनी पड़ेगी, एक बार लोकेशन आप देखते रहिए साथ साथ मैप में, तो आसानी से किया जा सकता है। क्योंकि मैप को साथ रख के बैठेंगे तो उसमें आपको जितने भी कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत रेखा, आपको जितने भी महासागर हैं, जितनी भी खाड़ियाँ हैं, जितनी भी खाई हैं, जितने भी देश हैं या जितने भी महाद्वीप हैं, ये सभी की लोकेशन साथ साथ में दिखाई देगी। तो उससे क्या है आप आसानी से इसे कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बढ़ जाते हैं हम। बास्पोरस हो गई, अब हम बढ़ते हैं बावल मंदेब। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे बावल मंदेब है। बावल मंदेब भी बहुत इंपॉर्टेंट जल संधि है, अरब अफ्रीका को अलग करती है। जैसा कि आप देख रहे हैं अरब और इधर अफ्रीका, इनको क्या कर रही है, अलग कर रही है। याद रखिएगा अरब अफ्रीका को क्या करती है, अलग करती है बावल मंदेब। और ये लाल सागर और अदन की खाड़ी को क्या करती है, ये देख रहे हैं आप, ये लाल सागर है यहाँ पे, ठीक है, और ये क्या है, अदन की खाड़ी है। जैसे ये दिख रही है आपको अदन की खाड़ी, देखिए दोस्तों ये खाड़ी है, ये देखिए ये, ठीक है, और ये लाल सागर, इनको क्या है देख रहे हैं ना, इनको देखिए तो इसको क्या लाल सागर और अदन की खाड़ी को जोड़ती है, जबकि अरब और अफ्रीका को अलग करती है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और यह आंसुओं के द्वार के नाम से भी जानी जाती है। चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं।
ये आपको दिख रहा होगा, हॉर्मुज भी कहते हैं, हॉर्मुज भी कहते हैं। तो हॉर्मुज जो जल संधि है वो हमारे यहाँ पे जल संधि मिलेगी, हॉर्मुज जल संधि। हॉर्मुज जल संधि भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एक संकरी जल संधि है जो फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को जोड़ती है। देखिए दोस्तों, ये फारस की खाड़ी है आपको दिख रही है, ये नीचे ये साउथ में ओमान की खाड़ी है। इनको क्या कर रही है, आपस में जोड़ रही है। यह ईरान और ओमान को क्या कर रही है, अलग कर रही है। इधर यहाँ ये देखिए, ये ईरान है और ये ओमान है, इधर वाला, इधर यमन है, ठीक है। इसीलिए दोस्तों साथ में मैप रख के बैठिए ताकि लोकेशंस का आप लोगों को पता चलता रहे, ठीक है। तो यह संकरी जल संधि है जो फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से क्या करती है, जोड़ती है और ईरान और ओमान को अलग करती है। सामरिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है ये, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। आइए दोस्तों अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं। ये देखिए आपको जैसे कि दिख रहा होगा मलक्का जल संधि, ये देखिए आपको मलक्का जल संधि दिख रही है यहाँ पे, मलक्का जल संधि ये आपको दिख रही है मलक्का जल संधि, ठीक है। तो जो मलक्का जल संधि है, मलक्का जल संधि भी बहुत इंपॉर्टेंट जल संधि है। अंडमान सागर और जावा सागर को जोड़ने वाली है, जबकि मलय प्रायद्वीप और सुमात्रा द्वीप को क्या कर रही है, अलग कर रही है। आपको जैसे कि देख रहे हैं, ये देख लीजिए, ये देखिए हमारा सुमात्रा है नीचे और ये ऊपर मलय प्रायद्वीप है। देखिए दोस्तों, द्वीप और प्रायद्वीप तो आप जानते हैं, जो चारों समुद्र से घिरा हुआ जो भूमि भूमि का भाग होता है वो क्या होता है, द्वीप होता है, जबकि तीन ओर से घिरा हुआ भाग को क्या कहते हैं, प्रायद्वीप कहते हैं। तो ऊपर वाला जो मलेशिया का भाग है यानी कि प्रायद्वीप, जिसको मलय प्रायद्वीप बोलते हैं, मलेशिया के भाग जो है ये देख रहे हैं आप, ये ये देखिए ऊपर वाले भाग को ये मलय प्रायद्वीप है। आप मैप में देखिए, अपने मैप में आपको दिखाई देगा मलय प्रायद्वीप है जो कि मलेशिया का भाग है, जबकि उसके साउथ में ये आप देख रहे हैं सुमात्रा जो है वो इंडोनेशिया का भाग है। ये द्वीप है वो क्या है, प्रायद्वीप है। तो याद रखिएगा इन दोनों को आपस में अलग कर रही है, जबकि जावा सागर और जावा सागर हो गया और हिंद महासागर को क्या कर रही है, आपस में जोड़ रही है। तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट जल संधि हम देख लेते हैं। नेक्स्ट जल संधि आप दिख रही होगी आपको बॉस जल संधि। बॉस जल संधि भी बहुत इंपॉर्टेंट जल संधि है। तस्मान सागर और हिंद महासागर को जोड़ रही है, जैसा कि आप देख रहे हैं हिंद महासागर और तस्मान महासागर को क्या कर रही है, जोड़ रही है। कौन सी जल संधि, बॉस जल संधि, जबकि ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को क्या कर रही है, अलग कर रही है। तो ध्यान रखिएगा बॉस जल संधि भी बहुत इंपॉर्टेंट जल संधि है। क्या है, फिर से एक बार देख लीजिए, तस्मान सागर और हिंद महासागर को जोड़ने वाली है, ऑस्ट्रेलिया और तस, तस्मानिया द्वीप को अलग करने वाली जल संधि है। यह खनिज और प्राकृतिक गैस की दृष्टि से अति समृद्ध है, याद रखिएगा। तो दोस्तों हमने देखिए जितनी महत्वपूर्ण ये थी जल संधियाँ, कुछ और जल संधियाँ बची हुई हैं उनको भी हम देख लेते हैं। एक सेकेंड रुकिए।
ये देखिए हम कौन कौन सी जल संधि देख चुके हैं। हमने बेरिंग देख ली, डेविस देख ली, जिब्राल्टर देख ली, बास्फोरस देख ली, बाब अल मंदेब देख ली, हॉर्मुज देख ली, मलस मलास्का भी देख ली, अलास मलक्का भी देख ली और बास जल संधि भी देख ली। बास जल संधि भी क्या है, इम्पॉर्टेंट जल संधि है। चलिए दोस्तों कुछ और महत्वपूर्ण जल संधियों को देख लेते हैं। ये देखिए जैसे कि आपको दिख रही होंगी इंपॉर्टेंट जल संधियाँ हैं, इसलिए इनको देखना बहुत अति आवश्यक है। चलिए तो हम देख लेते हैं बिना देर किए हुए। फ्लोरिडा जल संधि आपको दिख रही होगी, फ्लोरिडा जल संधि, ये देखिए फ्लोरिडा जल संधि है, ये आप देख रहे हैं, ये देखिए, ये देखिए फ्लोरिडा जल संधि। तो जो फ्लोरिडा जल संधि फ्लोरिडा के दक्षिणी सिरे, ये आप जैसे देख रहे हैं ना ऐसे फ्लोरिडा, ये देखिए फ्लोरिडा, ठीक है। तो ये फ्लोरिडा जो फ्लोरिडा है, फ्लोरिडा के दक्षिणी सिरे और क्यूबा के मध्य स्थित है, ये देख रहे हैं आप, ये नीचे ये क्यूबा है और ये क्या है, फ्लोरिडा है। तो इसके क्या है, फ्लोरिडा के दक्षिणी सिरे और क्यूबा के मध्य स्थित जलमार्ग है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये अटलांटिक महासागर है, ये क्या है, मैक्सिको की खाड़ी है, इनको आपस में जोड़ती है, जबकि फ्लोरिडा और क्यूबा को क्या करती है, अलग करती है। तो अति महत्वपूर्ण है, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट देखते हैं इंग्लिश चैनल। आपको इंग्लिश चैनल, जैसा कि आपको इंग्लिश चैनल ये दिखाई दे रहा होगा दोस्तों, इंग्लिश चैनल यह ब्रिटिश द्वीप और यूरोप को अलग करती है, जैसे कि आप देख रहे हैं, ठीक है। यह उतला चैनल है, बस इतना ही इसमें याद, याद रखने वाली बात है। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये आप देख रहे हैं स्कैगोराक जल संधि, ये देखिए स्कैगोराक जल संधि, एक मिनट, ये देखिए स्कैगोराक जल संधि। तो स्कैगोराक जो जल संधि है स्कैंडिनेविया और जटलैंड प्रायद्वीप को अलग करती है। जटलैंड प्रायद्वीप आप जानते होंगे जिस पे हमारा डेनमार्क अवस्थित है, जटलैंड प्रायद्वीप पे, ठीक है। इस पे क्या है, इनको क्या करती है, अलग करती है। जबकि बाल्टिक सागर आप जैसे कि देख रहे होंगे ये बाल्टिक सागर है और इधर ये क्या है, उत्तरी सागर है। तो बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर को क्या, ये बाल्टिक सागर है, ये उत्तरी सागर है, इसको क्या कर रही है, आपस में जोड़ती है। तो याद रखिएगा स्कैंडिनेवियाई और जट प्रायद्वीप को अलग कर रही है, जबकि किसको जोड़ रही है, बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर को आपस में जोड़ रही है, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देख लेते हैं। आपको सुंडा जल संधि दिख रही होगी, ये देखिए सुंडा जल संधि, ये देखिए सुंडा जल संधि। तो सुंडा जल संधि क्या है, इंडोनेशिया के जावा और सुमात्रा द्वीपों को अलग करती है। दोस्तों याद रखिएगा अभी थोड़ी देर पहले हमने मलक्का जल संधि पढ़ी है। देखिए जो मलक्का जल संधि है वो यहाँ है, इसके ऊपर है और इसके जस्ट साउथ में, जो कि सुमात्रा और जावा, दो सुमात्रा और जावा दोनों द्वीप किसके भाग हैं, तो इंडोनेशिया के भाग हैं। जबकि मलक्का जो जल संधि थी वो हमारी आप जानते हैं जो मलय प्रायद्वीप है जो कि मलेशिया का भाग था और जो सुमात्रा है इंडोनेशिया का भाग था, उन्हें अलग कर रही थी। लेकिन जो सुंडा जल संधि है ये सुमात्रा और जावा दोनों प्रायद्वीप कहाँ के हैं? इंडोनेशिया के हैं। उनको आपस में क्या कर रही है? अलग कर रही है। तो याद रखिएगा इंडोनेशिया के जावा और सुमात्रा द्वीपों को अलग करती है। जावा सागर और हिंद सागर को जोड़ती है। यहाँ जावा सागर है तो जावा सागर है और जावा सागर क्या करती है? हिंद महासागर से जोड़ती है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर और ये ये जलमार्ग जो सागरीय नौगाम के लिए क्या है, व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है, ठीक है। बस इतना ही इसमें याद रखना है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। ये देखिए आपको टॉरस जल संधि दिख रही होगी, टॉरस जल संधि, ये देखिए टॉरस जल संधि दिख रही होगी। टॉरस जल संधि भी बहुत महत्वपूर्ण जल संधि है। यह अराफुरा सागर और कोरल सागर को जोड़ती है, ठीक है। अराफुरा सागर और कोरल सागर को क्या करती है? जोड़ती है, ठीक है। और ऑस्ट्रेलिया और न्यू पपुआ गिनी को अलग कर रही है। देखिए न्यू पपुआ गिनी और किसको? ऑस्ट्रेलिया को अलग कर रही है। जबकि अभी थोड़ी देर पहले हमने साउथ में जो पढ़ा था बॉस जल संधि जो कि यहाँ पर थी, वो तस्मानिया और ऑस्ट्रेलिया को अलग कर रही थी। जबकि टॉरस जल संधि जो है न्यू पपुआ गिनी ये है, इसको और ऑस्ट्रेलिया को क्या कर रही है? अलग कर रही है। तो याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। अराफुरा सागर और कोरल सागर को क्या करती है? आपस में जोड़ती है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। दोस्तों ये सभी जल संधियाँ बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आप मैप लेके बैठिए और इनको बार बार देखिए। ये देखिए आपको जैसे कि दिख रहा होगा मैगलन जल संधि, ये देखिए आपको मैगलन जल संधि यहाँ दिख रही होगी। मैगलन जल संधि, जो मैगलन जो जल संधि है, मैगलन जल संधि भी अति महत्वपूर्ण जल संधि है। ये अटलांटिक सागर प्रशांत सागर को जोड़ती है। जैसे कि आप देख रहे हैं इधर क्या है, अटलांटिक महासागर है, इधर क्या है, प्रशांत महासागर है। तो क्या है, आपस में जोड़ती है इनको। जबकि टेरा डेल फ्यूगो को दक्षिणी अमेरिका की मुख्य भूमि से अलग करती है। दोस्तों जो टेरा फ्यूल्डिगो है जो आपको दिख रहा है, ये देखिए जो टेरा डेल फ्यूगो इसे बोलते हैं, ये ये आपको अलग दिख रहा होगा, ये देखिए ये नीचे ये टेरा डेल फ्यूगो है। तो इसको क्या है, जो जो साउथ अमेरिका की जो मुख्य भूमि है उससे अलग करती है। कौन सी जल संधि? मेगलन जल संधि। और जबकि अटलांटिक महासागर और अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर को आपस में जोड़ती है। प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर। मैप लेके अगर आप बैठेंगे दोस्तों तो आपको सारे महासागर वहाँ दिख रहे होंगे, वहाँ लिखे हुए भी होंगे, तो आप देखते जाइए उनको, क्योंकि आप बार बार देखेंगे तो इससे क्या होगा, अच्छे से आपका तैयार हो सकेगा। आप देखिए दोस्तों अब आपको ड्रैग पासेस दिख रहा होगा, दिखा देते हैं। ये देखिए ड्रैग पासेस, देखिए ड्रैग पासेज, ठीक है। तो ये जो ड्रैग पासेज है ये देखिए, ठीक है, जो ड्रैग पासेज है ये ड्रैग पासेज बहुत इंपॉर्टेंट पासेज है। तो यह दक्षिणी अमेरिका जो है उसको अंटार्कटिका जो है हमारा अंटार्कटिका, इसको क्या होता है, अलग करता है, जबकि प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ता है। जैसे मैगलन जल संधि जोड़ रही थी प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर, ऐसे ही ड्रेक पैसेज भी ऐसे ही जोड़ता है। लेकिन ये अलग किसे करता है, ये अलग किसे करता है, जो अमेरिका है, और इसको किससे अलग करता है, अंटार्कटिका से अलग करता है। तो इम्पॉर्टेंट है, देखे रहिएगा, दक्षिण अमेरिका को किससे, अंटार्कटिका को अलग करता है दक्षिण अमेरिका से। प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ता है। पछुआ पवनों के अत्यधिक प्रभाव के कारण यहाँ ज़्यादा दुर्घटना की जो संभावना है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अतः इसे नाविकों का कब्रगाह भी कहा जाता है। किसे कहा जाता है नाविकों का कब्रगाह? ड्रैग पासेज को, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट जल संधि देख लेते हैं। नेक्स्ट जल संधि, एक सेकंड दोस्तों, ये देखिए आपको यहाँ सुगारू जल संधि दिख रही होगी। सुगारू जल संधि जितनी भी इंपॉर्टेंट दोस्तों जल संधियाँ थी वो सारी जल संधि मैं आपको बता रही हूँ, इनसे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है। आप बार बार इन्हीं को मैप के द्वारा देख के इनको अच्छी तरह से तैयार कर लीजिएगा। ये देखिए दोस्तों सुगारू जल संधि आपको यहाँ दिख रही होगी। जो सुगारू जल संधि है यह जापान के होन्शू और होक्काइडो द्वीप को अलग करती है। याद रखिएगा दोस्तों, जापान के होन्शू और होक्काइडो द्वीप को अलग करती है। ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, कौन कौन से द्वीप को अलग करती है, तो होन्शू और होक्काइडो दोनों ही द्वीप किसके हैं, किसके हैं दोस्तों, दोनों ही द्वीप जापान के हैं। तो दोस्तों जितनी भी इंपॉर्टेंट जल संधियाँ थी वो सारी जल संधियाँ मैं आपको बता चुकी हूँ दोस्तों। आप बार मैप लेके बैठिए साथ में और बार बार इन जल संधियों को देखते रहिए ताकि आपकी तैयारी जो है बहुत बेहतर ढंग से हो सके। और इससे पहले जितनी भी मैं वीडियोस दी जा चुकी हैं वो सभी प्लेलिस्ट में जाके आप देख देख सकते हैं ताकि आपकी तैयारी और मजबूत हो सके। तो दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।